बीजेपी हाई कमान निकी शिवराज सिंग चोहान की घंकोर बेच जबी बीजेपी उम्मेदवारों के लिस्ट में नाब नहीं टिकट पर सकत 36 गुपी सूची में रमन सिंग का भी नहीं नाब बीजेपी ने MP के लिए 49 और 36 कट के लिए 21 विदासवा सीटों के लिए उम्मेदवारों के नाम का एलान कर दिया है लेकिन इस लिस्ट को लेकर कई सवाल उठने लगे है बीजेपी के लिस्ट से कॉंग्रेस पर भी दबाव बढ़ गया है तो कि कॉंग्रेस की ओर से लगातार दावा किया जा रहा था कि उसकी पहली सूची जल्दी आ जाएग जबकि बीजेपी की सूची के एलान के बाद ही आ पाएगी पीस-बीस एकटी जीन के आना शुरू हो जाती, नाख में चेंग और रनिंग नोस, गले में रेशा गिरते रहना, अलर्जी रक्षक अफले का आधा चमच सुबर शाम गरम पानी के साथ लें, कुछ ही दिनों में आपकी प्रॉब्लम ठीक होने लगेगी। इस प्रड़क्ट को और्डर करने के लिए गूगल पर टाइप करें अलर्जी रक्षम टाट कॉम या कॉल करें 8400-500-589 पर दरसल जब भी बीजेपी अकॉगलेस उम्मीद्बारों की सुची जारी करती थी और खास तोर पर उस राज्ज में जिसमें उसकी सरकार है और तो वहाँ लिस्ट में पहला नाम राज्जी के सीम का होता था लेकिन मत्यब्रदेश के लिए बीजेपी ने 49 उम्मीद्बारों की जोलिस्ट जारी की है उसमें शिर्म सुराज सिंग का नाम ही नहीं है इसके बादे सवाल पूछा जा रहा है कि अशिर्वराज को पार्टी टिकट नहीं दे रही है वैसे बीजेपी के ओर से कहा जा रहा है कि पहली सूची में उन सीटों पर उम्मीद्बारों के नाम का एलान किया गया है जहां पार्टी कमजोर है और 2018 के विधानसबा चुनाओं में हार कई थी ये तैवारा जा रहा है कि मत्यब्रदेश में नामबर के आखरी में विधानसबा चुनाओं के लिए मत्तान होगा ऐसे में उम्मीद्बार के पास अब चुनाओं पर चार के लिए तीन महीने से भी जादा का वक्त होगा और वो आसानी से पूरे क्षेतर का प्रमन कर सकेगा लेकिन कमजोर सीट पर उम्मीद्बारों का पहले एलान कर सीम के टिकट की खोशना ना करने से अब कॉंग्रेस को भी शिवराज पर हबला करने का बवकाबल गया है साफ है पार्टी ये जरूर पूछेगी कि क्या शिवराज का टिकट कर गया है वैसे शिवराज की टिकट पर बीजेपी ने अभी उम्मीद्बार कोशित नहीं किया है ऐसे में संभावना इसी बात किये कि शिवराज को उनकी परंपरागत सीथ बुधनी से टिकट मिल जाएगा और यहां से वो आसानी सुनाव जीत भी जाएंगे शिवराज को टिकट भले ही पहली सूची में मिल पाया हो लेकिन दिकविजे ने जो संकेत दियें उसमें उरोने साफ कर दिया है कि कॉउग्रेस की पहली सूची में शिवराज के खिलाब कॉउग्रेस के उबीद्वार का नाम सामने आ जाएगा वैसे छटका बीजेपी ने सिर्फ शिवरासिक जोहान को ही नहीं दिया है बल्कि 36 गड़ के बीजेपी के वरिश टेता और 15 साल तक लगाता बीजेपी के ओर से सीयम रहने का रेकॉर्ड बनाने वाले रमन सिंग का राब्बे उबेदवारों की लिष्ट में नहीं है और रमन सिंग के टिकट को लेकर तो यहां तक दावे हो रहे हैं कि शायद इस बार पार्टी उन्हें विदांस बाच रॉल लड़ाए ही न क्योंकि पिछले 5 साल से बीजेपी ने रमन को कोई बहुत बड़ी जिम्मदारी नहीं सोबी है 2018 बीजेपी को सबसे खरारी हार 36 गड़ में ही मिली थी और पार्टी ने हार के लिए रमन सिंग को इस जिम्मदार माना बीजेपी के ओर से छटके सिर्फ शिवराज और रबन सिंग को ही नहीं दिये गए हैं बलकि वसंद्रा राजे को भी जटका लगा है उन्हें चुनाव वियाल से जोड़ी किसी भी समित पर जगए नहीं मिली है इसके बाद इस बात के संकेत मिलना शुरू हो गया है कि बीजेपी इस बार मत प्रुदेश, शारस्तान और चत्तिस गड़ तीनोई जगा पियम मोदी के चेरे पर चुनाव रड़ेगी बेरो रिपोर्ट दनोधरपर निउज